नमस्कार दोस्तों, आपको हमने 26 जनवरी की झांकियां दिखाई जो 75वां गणतंत्र हमारा था। अब उसी के साथ साथ लाल किला मैदान में 23 से 31 जनवरी तक Bharat parv लगा हुआ है, जिसमें पूरे भारत के स्टेट से सारे बुनकर आए हुए हैं। और आप देख सकते हैं ये जो सामने स्टॉल है, इस स्टॉल में रंग बिरंगा बैग्स लगा हुआ है। कितने कलरफुल बैग्स हैं, आप समझ सकते हैं कि ये कहाँ के बने होंगे। ये दिल्ली के तिहाड़ जेल के कैदियों के द्वारा बनाए हुए नायाब गिफ्ट्स हैं ये, जो यहाँ पर लाके बेचे जा रहे हैं और उसकी कमाई जो होगी वो उन कैदियों के बीच में बांटी जाएगी। ये आप देख सकते हैं उनके द्वारा काम किया हुआ ये मस्टर्ड ऑयल भी वहाँ पर बनता है और बहुत सारी चीज़ें तिहाड़ जेल में कैदियों के द्वारा बनाया जाता है। ये आप देख रहे हैं, ये बहुत ही सुंदर। और इसके अलावा अब ये जो आइटम्स आप देख रहे हैं, ये सेल्फ फाइनेंसिंग ग्रुप की महिलाओं के द्वारा रंग बिरंगे ये डायरीज बनाई गई हैं। और अब ये आप देखें, ये मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा ये सारे स्टॉल्स लगे हुए हैं यहाँ पे। और ये अभी जो स्टॉल है जहाँ पे ये मैडम सरिता जी देख रही हैं, ये असम का ये स्टॉल है जो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा लगाया गया है। और ये वहाँ का गमछा, बहुत कलरफुल गमछा, और ये देखने में बड़ा खूबसूरत। और ये देख रहे हैं आप, हैंग किया हुआ ये भी गमछा है। और ये बैग्स भी हैं। आपको पता ही है कि असम में बेंत के जंगल बहुत हैं। और ये देखिए कितना अच्छा कलरफुल ये गमछा है और बहुत अच्छा लग भी रहा है। और ज़्यादा प्राइस भी नहीं है इसका, हज़ार रुपये के तकरीबन ये आता है। और ये देखिए, ये गुजरात का ये स्टॉल जो कि मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा लगाया हुआ है, इसमें सारे गुजरात के आइटम रखे हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। और ये है अब जम्मू कश्मीर का, जो भारत का दिल जम्मू कश्मीर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्टॉल है और कलरफुल टॉयज भी बने हुए हैं, बहुत ही सुंदर। और ये कर्नाटक का सैंडलवुड के द्वारा बना हुआ अगरबत्ती, साबुन, बहुत सारी चीज़ें हैं और रेट भी कोई ज़्यादा नहीं है। और यहाँ पे लोगों का जो रिस्पॉन्स है वो भी काफ़ी अच्छा है। लोग लगातार आ रहे हैं और देख रहे हैं और ख़रीद भी रहे हैं और बहुत ही सुंदर लग रहा है। और ये आप देखिए सेवन सिस्टर्स, जिसमें ये आसाम का पवेलियन नॉर्थ ईस्ट का, और ये असम के पेवेलियन में तरह तरह की चीज़ें, मिलेट्स भी वहाँ पे रखी हुई हैं, जो पैक गिलास जैसे पैकिंग में रखा हुआ है प्लास्टिक में, वो मिलेट्स हैं। ये मणिपुर का ये स्टॉल है। देखिए मणिपुर के भी काफ़ी सारे आइटम्स जो कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में आता है, ये आप देख सकते हैं। बहुत अच्छे अच्छे आइटम्स उनके रखे हुए हैं और बहुत ही खूबसूरत तरह से सजा के रखा हुआ है। और यहाँ की जो महिलाएं हैं वो काफ़ी एक्टिव होती हैं। मणिपुर की महिलाएं काफ़ी एक्टिव होती हैं, चाहे वो घर का काम हो, बाज़ार का काम हो, या एज ए सेल्स गर्ल्स के रूप में काउंटर पे खड़े होने का काम हो, बड़े तरीके से सहेज के ये लोग काम करते हैं। और ये देखिए आप, ये लेडीज़ पर्सेस ये बहुत अच्छे लाए गए हैं और बहुत ही सुंदर हैं। ये सब नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के सेवन सिस्टर्स जो अपने स्टेट्स हैं, उस स्टेट्स का ये पूरा पेवेलियन एक रो में है। ये आसाम का पेवेलियन है और आप देख सकते हैं ये आसाम का ये मोढ़ा, जिसको हम लोग मचिया भी कहते हैं, ये बैठने का बड़ा अच्छा, बहुत ही बढ़िया है। ये अब आप देख रहे हैं हर पेवेलियन पे, काउंटर पे लोगों की भीड़ लगी हुई है। मिज़ोरम के हनी भी बहुत अच्छे हैं, लोग ये हनी को देख रहे हैं। ये आप देखते चलिए। ये अब त्रिपुरा आ गए हैं हम। अब त्रिपुरा में भी हनी है और भी बहुत सारे आइटम्स हैं। और ये आप देख सकते हैं, ये लेडीज़ आइटम में अब साड़ियाँ आ गई हैं। ये मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स के ये सारे आइटम्स हैं, कपड़ा मंत्रालय के, डीसी हस्तकरघा हैंडलूम्स का ये सारा आइटम है। ये आप देख सकते हैं बहुत ही कलरफुल। और आपको भी पता ही है कि हस्तकरघा पे जो भी सामान बनता है उसमें लेबर कॉस्ट बहुत बढ़ जाती है, इसलिए इसका मिनिमम प्राइस भी काफ़ी महंगा होता है और मैक्सिमम की तो खैर कोई बात ही नहीं है। तो मेरी दुकानदार से भी बात हुई थी, वो कह रहे थे कि साहब लेबर कॉस्ट बढ़ जाने की वजह से हम लोग का कपड़े का भी कॉस्ट बढ़ जाता है। ये आप देख रहे हैं, ये सारे हैंडमेड सामान हैं बने हुए, ये सारे हैंडलूम्स के हैं और काफ़ी कलरफुल हैं, लेकिन प्राइस भी इसके अच्छे खासे हैं, लेकिन मार्केट से कम है प्राइस। बहुत ही सुंदर, बहुत ही बढ़िया ये सारे मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स की चीज़ें लगी हुई हैं और बड़ा कलरफुल है ये। ये सारे मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स के। अब आपको हम दिखा रहे हैं ये स्टेट के द्वारा जो वहाँ के कर्मचारी आए हुए हैं उनके ये सारे पेवेलियंस बने हैं। अगर आपको जो भी जानकारियाँ लेनी है तो आप स्टेट पेवेलियन में जाके वहाँ आप ले सकते हैं। ये अभी हम हिमाचल के स्टोर पे हैं और ये देख रहे हैं आप, ये हिमाचल की कलाकारी, जो हिमाचल की कलाकारी जिसको हम देवभूमि के नाम से भी जानते हैं, उनके यहाँ का बहुत अच्छा ये जो डिज़ाइन होता है ये यूनिक डिज़ाइन होता है। ये और किसी स्टेट में इस तरह का डिज़ाइन का न स्टॉल मिलेगा, कोई भी चीज़ नहीं। स्टॉल भी इनके बहुत खूबसूरत है, बहुत ही सुंदर है। और ये देखिए, ये मिट्टी के आइटम्स जो कि कुम्हारों के द्वारा बनाए हुए हैं, बहुत ही खूबसूरत हैं, लाजवाब हैं।
और ये अब स्टेट के जो पेवेलियन है जहाँ पे गवर्नमेंट के ऑफिसर्स मुलाजिम बैठते हैं और वहाँ पर आप जाके इंक्वायरी ले सकते हैं। आपको अगर कोई स्टार्टअप खोलना है या कोई भी चीज़ आप ख़रीदना चाहते हैं तो वहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिसर्स बैठे हैं जिनसे आप जाके बात कर सकते हैं। और काफ़ी लोग इसमें रुचि भी दिखा रहे हैं। और ये आप देखिए, ये उसका एरियल व्यू हमने जो लिया है, दोनों तरफ बीच में सड़क बनी हुई है जिससे कि लोग चलते हैं और दोनों तरफ दुकानें लगी हैं। एक तरफ दुकानें हैं, दूसरी तरफ स्टेट के ऑफिसर्स का, आ, हर स्टेट का बना हुआ वहाँ पर आ, वो है आपका पेवेलियन है जहाँ पे आप बातचीत कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। और ये देखिए शाम का माहौल बहुत ही सुंदर, लाजवाब। ये अब हम गोवा की तरफ आ गए हैं। गोवा तो आपको पता ही है कि हर नौजवान जो स्टूडेंट है या मैरिड लाइफ में है, सब आदमी जाना चाहते हैं। तो गोवा के बारे में पूरी जानकारी यहाँ दी गई है, कैसे आप किस होटल में रुकेंगे, कितने मिनिमम और मैक्सिमम खर्च के बारे में भी डिटेल दिया हुआ है। ये दिल्ली देखिए, दिल्ली टूरिज़्म, यहाँ पर भी ये देखिए आप देख सकते हैं गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ बैठे हुए हैं और ये उनका पूरा स्टॉल लगा हुआ है। और ये गांधी जी ग्यारह मूर्ति का ये फ़ोटो भी बना हुआ है, ये लाल किला का बैकग्राउंड भी दिया हुआ है और यहाँ पे सारे सामान जो दिल्ली मेड हैं वो लगे हुए हैं। देख सकते हैं आप, बहुत ही खूबसूरत अच्छा डिस्प्ले है, मर्चेंडाइजिंग अच्छा किया हुआ है। ये आप देख सकते हैं, ये नागालैंड का ये स्टोर है। ये नागालैंड, यहाँ पे यूनिक चीज़ मुझे गार्लिक दिखी, बहुत ही सुंदर गार्लिक थी। और ये अब मेघालय आ गए हैं हम। देखिए मेघालय, ये भी सेवन सिस्टर्स का बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेट है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही बढ़िया। ये आप देखिए कितने अच्छे फूल फ्लावर से इन्होंने डेकोरेट किया हुआ है, कितनी लाजवाब, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सुंदर। और अंदर देखिए फ्रेमिंग में ये नागालैंड है और ये नागालैंड की ये स्टूडेंट गर्ल बहुत ही सुंदर, और इसने वहाँ का रीजनल पहनावा पहना हुआ है, बहुत ही अच्छी लग रही हैं। और लोग काफ़ी यहाँ पे आके उसके साथ फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। आप देख सकते हैं लाइन लगा हुआ है, लोग काफ़ी फ़ोटो खिंचवा रहे हैं वहाँ के उस ड्रेस के ऊपर। ये आप देख सकते हैं उनका ये ड्रेस का डिज़ाइन यहाँ लगा हुआ है, ये बहुत ही सुंदर, लाजवाब। ये देखिए बिहार का ये पैवेलियन और यहाँ पे ये मधुबनी आर्ट्स और ये सुप्ती बनाया जा रहा है महिला के द्वारा, और दूसरी महिला जो कि लेफ्ट हैंडर हैं वो पेंटिंग्स बना रही हैं। और अब हम आसाम पर आ गए हैं। आसाम के बारे में आप लोग जानते ही हैं, यहाँ की चाय काफ़ी मशहूर और हर घर में सुबह सुबह पी जाती है।
और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट तरह के टी हैं। और ये देखिए बहुत ही अच्छा सेल्फी स्टैंड बना हुआ है, सरिता जी ने भी अपना गर्दन इसमें लगाया है। और नीचे का डिज़ाइन साड़ी का, असम की साड़ियाँ भी बड़ी खूबसूरत होती हैं, बहुत ही सुंदर है। धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं आपको दिखाते हुए, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत नज़ारा। और हम तो कहेंगे कि सब लोग आइए देखिए, अभी इकतीस तक का है, आज तो उनतीस तारीख है। और ये देखिए कितना अच्छा ये ड्रेस, यहाँ पर भी सेल्फी स्टैंड बना हुआ था और ये सब डिस्प्ले लगा रही हैं ये मैडम। ये देखिए नागालैंड का ये कैप बहुत ही सुंदर है। और ये पूरा नागालैंड पे बच्चे अपना सेल्फी स्टैंड पे वहाँ के ड्रेस खुखरी के साथ और ये ड्रेस फोटो ले रहे हैं। देखिए बहुत ही अच्छा पेंटिंग्स बना हुआ है और दीवार पे लगाई गई है, बहुत ही खूबसूरत, लाजवाब। और ये यहाँ पे सेल भी हो रहा है, रिजनेबल प्राइसेस हैं, कोई ज़्यादा प्राइस नहीं है। और ये देखिए ये गेट है, ये निकलने का है, इधर से हम लोग निकल सकते हैं। और ये देखिए दूसरी तरफ हम जब आए तो ये तिहाड़ जेल पे ये देखिए वुडन क्राफ्टेड जो बड़ा अच्छा डिज़ाइन बना बना के, ये सब तिहाड़ जेल का प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है। और ये सारे प्रोडक्ट तिहाड़ के हैं और जेल प्रोडक्ट्स हैं और बहुत ही खूबसूरत हैं, बहुत ही बढ़िया। ये भी वहीं के ये प्रोडक्ट्स हैं जो देखिए ये बनाए गए हैं, बहुत ही सुंदर, बहुत ही बढ़िया। काफ़ी मेहनत का आइटम है और काफ़ी तरीके से बनाया हुआ है। ये आप देख सकते हैं, ये सब मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल का ये है, ये बना बनाया सिला सिलाया वस्त्र है, साड़ियाँ हैं जिसमें लेडीज़ के सूट्स हैं। और ये देखिए कारपेट्स भी हैं, हर तरह की चीज़ें यहाँ पे रखी हुई हैं। अगर आप मन बना के आए हैं तो ज़रूर कुछ ना कुछ आप लेके जाएंगे। बहुत ही लाजवाब ये खादी भंडार का ये पूरा डिस्प्ले किया हुआ है, गांधी जी चरखा काटते हुए, बुनते हुए, खादी का वस्त्र बनाते हुए। ये आप देख सकते हैं, ये जैकेट्स भी रखे हुए हैं यहाँ पे, लाजवाब, बहुत ही खूबसूरत। ये देख सकते हैं लेडीज़ के ड्रेसेस बहुत ही सुंदर। और ये सब हैंडलूम्स के प्रोडक्ट हैं। हैंडलूम के प्रोडक्ट इस बार काफ़ी आए हैं, इसलिए यहाँ पे ये नारा है कि आओ देखो अपना देश। तो ये हम लोग अभी अपना देश देख रहे हैं, जिस देश में जितने सारे अपने स्टेट्स हैं और यूनियन टेरिटरीज़ हैं, सारे के लोग यहाँ आए हुए हैं और सबको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनवाइट किया हुआ है। और सब लोग, ये देखिए ये बैंगल्स का ये स्टोर बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खूबसूरत, कलरफुल बैंगल्स, और लोग काफ़ी ख़रीद रहे हैं, इंक्वायरी भी ले रहे हैं और रिजनेबल प्राइस है, कोई ज़्यादा महंगा भी नहीं है और बहुत ही खूबसूरत है। देखने के बाद कोई भी महिला इसको छोड़ना नहीं चाहती हैं। और अब हम धीरे-धीरे बाहर की तरफ जा रहे हैं और फिर आपको हम आगे और भी चीज़ें दिखाएंगे। और आगे खाने का भी बहुत अच्छा स्टॉल लगा हुआ है, हम आपको फिर कुछ देर में खाना दिख-, खाने का दिखाएंगे अगले एपिसोड में। तो फिर हम अब चल रहे हैं, फिर आपको हम मिलते हैं अगले एपिसोड में। तो अच्छा दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।